आज हम ने प्लाइन किया कि आज हम जाएंगे जिक टेंपल जो की काफी ही अच्छी जगह पर है वहां की ब्यूटी इस जस्वाव हमने तो अभी सिर्फ गूगल पे ही पिक्चर्स देखी हैं और अभी हम निकल चुके हैं उस टेंपल को स्क्रोर करने के लिए जिसका नाम है रामदारा टेंपल और आज हमने प्लैन किया है कि अज हम जाएंगे अपनी बैस्किल से देखते हैं कैसा रहता है आज का इस सफ़र ही यह वी आर ऑन दे वे टू रामदारा टेंपल और यार अगर हम आज मौसम की बात करें तो मौसम काफी अच्छा सा हो रखा है बड़ थोड़ा सा वाम फील हो रहा है जोकि जैसे जैसे हम थोड़ी आगे बढ़ेंगे टाइम भी देगा धूप थोड़ी होती जाएगे क्योंकि हम अभी मौर्निंग में निकले हैं तो अभी हम अप्रॉक्स अप्रनून हो जाएगा पहुंचते-पहुंचते क्योंकि आज हम साइकल से भी जा रहा हैं तो बीच में हम थोड़ा रूखके रिलेक्स करते हैं कि अच्छी मिल रही है हमें तो हम थोड़ी दिर यहां पे रुकेंगे एंड़न कुछ फोटो शूट करेंगे उसके बाद हम यहां से निकलेंगे हैं आप देख पार हमें काफी अच्छी व्यू मिल रही है आसे का अब ही हम बिल्कुल पहुंच चुके हैं मंदिर के पास और यह हम मंदिर के गेट से एंटर कर चुके हैं तो हम बिल्कुल पास पहुंच चुके हैं और हमें यहां से अभी पार्किंग दिख रही है तो हम पहले बाइक पार करेंगे और ड्रेस चेंज करेंगे और फिर चलेंगे अंदर और यह रहा मंदिर का में गेट और यहां से यह मंदिर काफी अच्छा दिख रहा है एक छोड़ा सा लेक और इस ते बीच में मंदिर और पाम ट्रेट काफी एक अच्छी व्यू है यहां पर मतलब नेक्स्ट लेवर तो अभी हम चलते हैं मंदिर के अंदर यह कुछ है ऐसा गालिन टाइप का मंदिर के बाहर का व्यू अभी कुछ देर में मंदिर के अंदर चलेंगे से दर्शन करने के लिए अभी हम आ गया है बिलकुल मंदिर के अंदर और अभी एक और मंदिर है मतलब बहुत सारी ऐसे तो मुठिया है कुछ बाहर भी पर जो में अंदर मंदिर है वो हम बिलकुल उसके अंदर भी जा रहे हैं और देखेंगे यहां पे कैसी मंदिर है और कौन-कौन से भवान की मुठिया यहां पे हैं कर दो झाल झाल कर देखते हैं अभी और कौन सी बगवान जी की मुर्तियां है यह हमें बिल्कुल एक प्यारी सी बिल्ली दिखी जो की काफी दोड़ते हुए मंदिर के अंदर जा रही थी और लास्ट में मैंने कुछ टेंपल के कुछ विडियो शॉट्स लिया है जो कि मैं बाद में एड़ कर रहा हूं और क्योंकि हमें निकलने का टाइम भी हो गया है और हम कुछ नास्ता करेंगे अब देन निकलेंगे दिन तो अभी मैं अपने ब्लॉग को एंड कर रहा हूं यहीं पे बट यह ब्लॉग कैसा लगा आप लोग चरुरू बताईए के कमेंट सेक्शन में तिल रें बाइबाए बाइब